उत्तर प्रदेश की 80 लोकसभा सीटों पर लगातार दाव कर रहा है सपा और कांग्रेस का गठबंधन। ऐसे में सवाल ये उठ रहे हैं कि 80 की 80 लोकसभा सीटों पर सपा और कांग्रेस जीत हासिल कर पाएगी या नहीं। और इस जीत के लिए सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने अब तक कई बड़ी-बड़ी रणनीतियां बनाई हैं, लेकिन अब इन रणनीतियों में क्या वह शामिल करते हुए नजर आएंगे अपने ही परिवार की छोटी बहू अपर्णा बिष्ट यादव को या फिर नहीं, जो इस वक्त बीजेपी का हिस्सा है लेकिन यादव कुनबे की बहू है। आखिरकार अपर्णा बिष्ट यादव की समाजवादी पार्टी में वापसी होगी या फिर नहीं? आखिरकार क्या वाकई में जो जेठानी है उनकी dimple yadav मैनपुरी से सांसद हैं, तो वही चाचा शिवपाल सिंह यादव जो हैं, क्या वाकई में अपर्णा बिष्ट यादव को सपा में वापस लेकर आएंगे या नहीं? नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। दरअसल ये सवाल आज एक बार फिर से इस वजह से उठ रहे हैं क्योंकि dimple yadav ने हाल ही में एक बड़ा बयान दिया है। हाल ही में dimple yadav अपने गढ़ पहुंची, मैनपुरी पहुंची, जहां पर उन्होंने मीडिया कर्मियों के सवालों का खुलकर जवाब दिया। लेकिन अपर्णा, अपर्णा यादव को लेकर जब उनसे सवाल पूछा गया कि कयास लग रहे हैं, अटकलें लग रही हैं कि अपर्णा बिष्ट यादव समाजवादी पार्टी में वापस आ सकती हैं, dimple yadav कहती हैं कि राष्ट्रीय नेतृत्व अगर चाहेगा, अगर राष्ट्रीय नेतृत्व फैसला लेगा तो हम उसका सम्मान करेंगे। मालूम हो कि किस तरह से aparna yadav और dimple yadav की बॉन्डिंग काफी अच्छी नजर आई है। mulayam singh yadav जी जब हमारे बीच थे उस दौरान चुनावी प्रचार के दौरान दोनों ही बहुएं एक साथ नजर आती थी, लेकिन यहां पर देखा गया कि अखिलेश यादव कहीं ना कहीं एक वक्त aparna yadav को टिकट तक नहीं देना चाहते थे। कैंट सीट से वह चुनाव लड़ चुकी है, लेकिन हार का सामना भी किया है। अब सवाल ये उठते हैं क्या चाचा शिवपाल सिंह यादव, जिन्हें लेकर ये तक कहा गया कि शिवपाल तो नेताजी के चले जाने के बाद वापस आ चुके हैं, लेकिन क्या वह अब अपर्णा को लेकर आएंगे? बीते कुछ दिनों पहले शिवपाल यादव की aparna yadav से मुलाकात भी हुई थी, तब भी अटकलें तेज हुई और अब देखा जाए तो dimple yadav ने अपनी बात रख दी, कहीं ना कहीं संकेत तो दे ही दिए हैं। तो यहाँ पर सवाल लेना चाहेंगे इसी राजनीतिक सवाल पर कि आखिरकार aparna yadav को क्या वाकई में अखिलेश यादव, शिवपाल सिंह यादव वापस लाएंगे? अगर लाते हैं तो क्या dimple yadav वाकई में खुशी-खुशी उनका स्वागत करेंगे? फिलहाल तो उन्होंने संकेत दे ही दिया है। अमन जी, जिस तरह से अपर्णा बिष्ट यादव ने 2022 के विधानसभा चुनाव में उत्तर प्रदेश में बीजेपी का हाथ थाम लिया, नेताजी का आशीर्वाद लेते हुए, क्या आने वाले दिनों में अब अपर्णा बिष्ट यादव बीजेपी से निकलकर वह समाजवादी पार्टी में आ सकती हैं? अगर आती भी हैं तो इसकी अहम बड़ी वजह क्या कुछ हो सकती है? क्योंकि जिस तरह से बीजेपी में वह गई हैं, सिर्फ और सिर्फ एक सामान्य कार्यकर्ता बनकर वह रह गई हैं।
ज़ाहिर बात है और जब अ, अ, सपा से निकल कर बीजेपी में उनका कह सकते हैं कि जाना हुआ, उस समय ये कहा जा रहा था कि aparna yadav को बड़ी जिम्मेदारी बीजेपी की तरफ से मिलेगी, लेकिन देखिए दो ढाई साल हो गए, लेकिन अभी तक एक भी मौका ऐसा नहीं आया जहां पर लगा हो कि aparna yadav को लेकर बीजेपी वाकई बहुत गंभीर है, कोई महत्वपूर्ण पद उनको देना चाहती या फिर अ, जो है किसी महत्वपूर्ण कार्य में उनको लगाना चाहती है। अभी तक आपने देखा कि पार्टी में कोई अहम पद या जिम्मेदारी भी उनको नहीं मिली, विधानसभा में नहीं चुनाव में उनको उतारा गया। इसके बाद जो एमएलसी के लिए हुआ टिकट, उसमें भी उनका नाम नहीं आया। लोकसभा चुनावों में अब 22-23 लोग बचे हैं, तो क्या उसमें भी उनका नाम शामिल होगा या नहीं होगा? तो तमाम तरह के ऐसे प्रश्न हैं जो लगातार उठ रहे हैं कि क्या aparna yadav को सिर्फ नाम के लिए ही बीजेपी ने अपनी पार्टी में शामिल करा है, जबकि वो लगातार बयानबाजी करती रही हैं और सपा बसपा के, भाजपा के लिए लगातार बयान दिए हैं और ये भी कहा है कि योगी उनके भाई हैं और तमाम तरह से उनके बयान निकल कर सामने आते रहते हैं। लेकिन उसके बावजूद भी बीजेपी की तरफ से उनको कोई अहम पद और जिम्मेदारी न मिलना ये बताता है कि बीजेपी ने अभी भी उनको साइडलाइन किया हुआ है। ऐसे में अगर उनकी वापसी की जो चर्चाएं लगातार चल रही हैं कि वो एक बार फिर से अपनी घर वापसी कर सकती हैं, सपा में आ सकती हैं, और इसी बात को लेकर डिंपल ने कहा है कि अगर पार्टी चाहेगी तो ज़रूर वो वापस आएंगे और वो उसका स्वागत करेंगे। तो दे, देखिए लोकसभा चुनाव बहुत नज़दीक है और सपा भी लगातार हर सीट के ऊपर फूंक फूंक कदम रखती हुई नजर आ रही है। अगर aparna yadav वापस आती हैं तो ये उनके लिए बेहतर होगा, क्योंकि शिवपाल के साथ में कहते हैं कि aparna yadav के बहुत मधुर संबंध है और उनको जो कह सकते हैं कि हर बार जो उनको मनाने का जिम्मा है वो शिवपाल के ऊपर दिया जाता है। और shivpal yadav ने अपनी पार्टी अलग बनाई थी उस समय भी सबसे पहले aparna yadav उनके साथ में नजर आई थी। तो हो सकता है कि शिवपाल के सहारे उनको वापसी की एक उम्मीद जो है वो दिखाई जाए और साथ में उनको लोकसभा सीट से कहीं लड़ाया जाए, क्योंकि 2017 में भी सपा उनको चुनाव लड़ा चुकी है। लेकिन
तो क्या अमन जी यहाँ पर लोकसभा सीट मिलने के लेकर मिल जाए उन्हें, अगर बीजेपी से नहीं समाजवादी पार्टी से ऑफर मिलता है तो अपर्णा स्वीकार कर पाएंगी? क्योंकि वो तो ये कहती हैं बीजेपी के गुणगान जिस तरीके से गाती रहती हैं कि बीजेपी जो है वो देश के लिए काम करती हुई नजर आती है।
देखिए बिल्कुल, और, और सब मौके की राजनीति होती है। देखिए अभी तक उनको दो ढाई साल में कुछ भी ऐसा पद नहीं मिला जिसके सहारे वो बीजेपी में रहना चाहती होंगी, क्योंकि अगर वो बीजेपी में उनको कोई अहम जिम्मेदारी नहीं मिल रही है, पद नहीं मिल रहा है, मंत्री पद नहीं मिल पा रहा, तो जाहिर बात है कि वो भी शायद अपने परिवार की तरफ देखेंगे, क्योंकि यहाँ पर उनकी अपनी पार्टी, और जब वो पार्टी छोड़कर गई थी तब भी यही बात कही गई कि जो सम्मान उनको सपा में मिला है वो बीजेपी के अंदर कभी भी नहीं मिल सकता। तो ऐसे में हो सकता है कि एक बार फिर aparna yadav की वापसी सपा में होती हुई नजर आ जाए और यहाँ पर वो लोकसभा चुनाव में कह सकते हैं कि पार्टी की तरफ से बतौर उम्मीदवार दिखाई पड़ती हुई दिखाई पड़े।
वाकई अब यही देखना होगा कि dimple yadav ने तो एक बड़ा संकेत दे ही दिया है, लेकिन क्या अपर्णा बिष्ट यादव पूरी तरीके से मन बना पाएंगी? आखिरकार यहाँ पर शिवपाल सिंह यादव और अखिलेश यादव क्या वाकई में अपर्णा को अपने खेमे में लाने की कोशिश करेंगे लोकसभा चुनाव से पहले? क्योंकि आज का दिन काफी बड़ा है और लोकसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान भी आज चुनाव आयोग करने जा रहा है। देखते हैं कि आने वाले समय में aparna yadav को समाजवादी पार्टी में एक बार फिर से शामिल होते हुए देखा जाएगा या नहीं, क्योंकि अटकलें कई बार तेज हुई कि वह चुनाव लड़ेंगी, विधानसभा चुनाव लड़ेंगी, योगी मंत्रिमंडल का हिस्सा बनेंगी, मेयर पद के लिए चुनाव लड़ेंगी, उपचुनाव लड़ेंगी, लेकिन कहीं भी aparna yadav नजर नहीं आई। और अब ये कहा जा रहा है कि विधानसभा भेजा जा सकता है, विधान परिषद के लिए उन्हें आगे किया जा सकता है। देखते हैं कि aparna yadav को बीजेपी आगे करती है या फिर समाजवादी पार्टी यहाँ पर मौके को देखते हुए यहाँ पर अपर्णा को अपनी तरफ लेती हुई नजर आएगी। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।